जय मातादी मित्रों स्वागत है आपका गुरु जोतिस समाधान में आज हम बात करेंगे मुलांग 5 वालों के मुलांग 9 वालों के साथ कॉम्बिनिशन की आए जानते हैं जब मुलांग 5 और 9 मिलते हैं तो जीवन में क्या परिवर्तन होंगे क्या अच्छा परिणाम होगा या जीवन में परिशानियों का सामना करना पड़ेगा क्या नई संभावना युद्पन होंगी क्या नई बदलाव देखने को मिलेंगे कैसा रहेगा इनका साथ चलिए इसे नुम्रोलोजी की मदद से समझते हैं अंक पांच का स्वामे बुद्ध है जबकि अंक नौ का मंगल अंक पांच के लोग सोतंतरता प्रेमी, बेचैन, परिवर्तन शील और अपरम परागत होते हैं वहीं अंक नौ के लोग अत्यधिक आध्यात्मी, प्रगती शील, समवेदन शील, प्रतिभाय शाली और घर से प्यार करने वाले होते हैं ये दोनों संख्याए विप्रीत होने के बावजूत ये अच्छे बिजनस पार्टनर के साथ साथ दोस्त भी बन सकते हैं हाला कि एक सफल विवाह के लिए इनमें उचित समझ का होना बहुत आवशक है इस एसोशियेशन के लोग जोखिम भरे निवेश या जूए पर भी बहुत सारा पैसा खर्च कर सकते हैं या यू कहें के पैसे को बरबाद कर सकते हैं यह उन दो लोगों के बीच का रिष्टा है जिने अपने व्यस्त कारे करम में रिष्टे निभाने के लिए टाइम कम मिलता है इन दोनों संख्याओं को वाद विवाद और विचार विमर्ष के लिए आपस में समय निकालना चाहिए और एक समझ विक्सित करनी चाहिए जिसे कि यह रिष्टा अच्छा और लंबा चले जय है माता दिमित्रो